दोस्तों, हम एक ऐसी वैकेंसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो एक बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी है और सिर्फ 10वीं पास कैंडिडेट्स, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये ऐसी विभाग है जिसमें जो है सबको ही जाना चाहता है और ये विभाग है इंटेलिजेंस ब्यूरो, खुफिया विभाग। जी हाँ दोस्तों, खुफिया विभाग में जो है शानदार MTS के पोस्ट पे वैकेंसी निकल के आ चुकी है। इस बार जो है तीन तरह की वैकेंसी निकाली गई है। पहला है security assistant, motor transport and MTS multitasking staff general examination 2023 direct vacancy निकल के आ रही है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा जो है ये वैकेंसी निकाली जाती है। इंटेलिजेंस ब्यूरो की जो है ये वैकेंसी है। इंटेलिजेंस ब्यूरो जो विभाग है उनके जो है विभाग से ये वैकेंसी निकल के आ रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं सब चीज़ आ चुका है, कितने पोस्ट हैं और किस किस जो है ऑफिस में कहाँ कहाँ कितनी सीटें हैं ये भी दिखाई गई है। साथ ही साथ कब से फॉर्म भरे जाएंगे इसकी भी जानकारी निकल के आ चुकी है। 600 से ज़्यादा पोस्ट आपके रहने वाले हैं, सिर्फ 10वीं पास। MTS जैसे जो भी पोस्ट हैं, सिक्योरिटी असिस्टेंट जैसे जो भी पोस्ट हैं, या जो भी यहाँ पे मोटर ट्रांसपोर्ट की जो वैकेंसी है, सब में जो है 10वीं पास ही बोला गया तीनों वैकेंसी के लिए। तो यहाँ पे समझते हैं कि किस किस जो है ऑफिस में पहले वैकेंसी निकाली गई। यहाँ पे देखिए बोला गया है कि online application are invited from Indian national for direct recruitment for the post of security assistant, motor transport and multitasking staff, subsidiary intelligence bureau, ministry of home affairs, government of India. तो ये गवर्नमेंट की ज़बरदस्त वैकेंसी है। Salary भी बहुत ही ज़बरदस्त है, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे Salary के भी बारे में। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है ये सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो या SIB, ये इनके ऑफिस है, मतलब हर जगह इनके ऑफिसेज हैं। जैसे अगरतला में इनके ऑफिस है तो अगरतला में दो वैकेंसी है, सिक्योरिटी असिस्टेंट एंड मोटर, जिसको मोटर ट्रांसपोर्ट भी बोलते हैं, और MTS या जनरल, ये यहाँ देख सकते हैं जो कि पदों की संख्या यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है शो किया गया है। अगर हम यहाँ बात करें अगरतला में तो यहाँ पे छः जो है MTS में है और एक जो है आपका सॉरी एक MTS में और एक छः जो है सिक्योरिटी असिस्टेंट में है। तो इस तरह से इन्होंने डिवाइड करके दिया हुआ है। अहमदाबाद में देख सकते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं अमृतसर, बेंगलुरु, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, तो जहाँ जहाँ इनके ऑफिसेज हैं वहाँ वहाँ इन्होंने जो है इस तरह से पोस्ट को दर्शाया हुआ है। दिल्ली की अगर बात की जाए, दिल्ली हेडक्वार्टर की, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो हेडक्वार्टर है दिल्ली में है। तो यहाँ पे देखिए MTS के जो है 48 पोस्ट हैं और सिक्योरिटी असिस्टेंट मोटर ट्रांसपोर्ट के 42 पोस्ट हैं। इस तरह से अगर हम बात करें टोटल पदों की संख्या तो 93 और 98 इस तरह से दिखाया गया। ये कैटेगरी वाइज दिखाया गया, सिर्फ जनरल के लिए यहाँ पे मैंने बताया। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। लखनऊ में भी यहाँ पे अच्छे खासे पोस्ट हैं, पटना में भी अच्छे खासे पोस्ट हैं, पटना में 9 9 10 10 के आसपास पोस्ट हैं। तो इस तरह से ऑफिसेज वाइज इन्होंने जो है सारा वैकेंसी का जो डिटेल्स यहाँ पे दे दिया हुआ है। त्रिवेंद्रपुरम में भी, बनारसी में भी इनका ऑफिस है।
और मान लीजिए जब आप फॉर्म भरेंगे ना तो आपको एक पोस्ट का प्रीफरेंस भी देना पड़ेगा कि आप जो है इस ऑफिस के लिए फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। तो आप पहले यहाँ से चेक कर लीजिएगा कि किस ऑफिस के लिए आप फॉर्म अप्लाई करेंगे। अब आगे हम डिस्कस करते हैं और जानकारी, जैसे कि यहाँ पे देखिए क्लासिफिकेशन के बारे में दिया गया है कि आपका जो है सैलरी क्या रहेगा, तो लेवल थ्री की सैलरी आपको बोला गया है। आप देख सकते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट और मोटर ट्रांसपोर्ट वाले पोस्ट पे। MTS की सैलरी बोली गई है लेवल वन की, तो MTS की थोड़ा सा जो है कम सैलरी है कंपेरिजन ऑफ सिक्योरिटी असिस्टेंट की। और ये जो भी पोस्ट है ग्रुप सी, इसको जो है बोला जाता है non ministerial non gazetted post रहने वाले हैं। अगर हम बात करें लेवल थ्री सैलरी जिनका होता है MTS इंटेलिजेंस ब्यूरो में, उनका कितना सैलरी लगभग मिलेगा, तो इसमें डीए पीए अलाउंसेस, देखिए यहाँ पे अलाउंसेस बीस परसेंट है, तमाम जो है ड्यूटी परफॉर्मेंस आपका हॉलीडे, ये सब चीज़ जो है आपको यहाँ पे रहेगा। तो डीए पीए अलाउंसेस, तमाम अलाउंसेस जुड़ते हैं, तो आपका सैलरी अगर लेवल थ्री की है, मोटा मोटी मान के चलिए पैंतीस प्लस सैलरी आपको जो है स्टार्टिंग में बनते हैं। वही अगर लेवल वन की सैलरी की बात करें तो इसमें जो है तीस के आसपास आपको सैलरी जो है देखने को मिलते हैं, अट्ठाईस से तीस के आसपास रहता है। तो सैलरी के मामले में ज़बरदस्त वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो अलाउंसेस मिलता है वो थोड़ा सा महंगा भी होता है, तो आपकी सैलरी ज़बरदस्त यहाँ पे होने वाली है। ठीक है, अब यहाँ पे आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखिए बोला गया है, तो सिर्फ मैट्रिक पास बोला गया है। आप मैट्रिक पास हैं तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जिस स्टेट के अगेंस्ट आप फॉर्म को भर रहे हैं। जैसे मान लीजिए आप जो है बिहार के हैं तो आप दूसरे स्टेट में फॉर्म नहीं भर सकते हैं, आप पटना में ही भर सकते हैं। देखिए यहाँ पे पटना यहाँ पे लिखा हुआ है, पटना की यहाँ पे देखिए वैकेंसी जो है यहाँ दी हुई है, देख रहे हैं ना। तो क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि आपका एलिजिबिलिटी में जो है यहाँ पे बोला गया है कि मैट्रिक तो पास होना चाहिए, साथ ही साथ बोला गया है कि possess of domicile certificate of that state against which candidates has applied, मतलब जिस स्टेट के अगेंस्ट आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना आपको मैंडेटरी है। अगर मान लीजिए कोई दिल्ली का है तो दिल्ली वाले ही जो है जगह से आवेदन कर सकता है, कोई तिरुवनंतपुरम से है तो तिरुवनंतपुरम का जो है आपका जहाँ भी स्टेट पड़ता है उस स्टेट के ही बंदे आवेदन करेंगे। अगर कोलकाता की बात करें तो आप जो है बंगाल से आते हैं तो आवेदन करेंगे। तो इस तरह से है। अगर मान लीजिए कोई जयपुर से है तो राजस्थान का है तो जयपुर में यहाँ पे आवेदन करेगा। तो इस तरह से आप देख लेंगे कि वो जहाँ की वैकेंसी निकली है वहाँ का राज्य कौन सा है, उसी राज्य के बच्चे आवेदन करेंगे। अगर कोई भोपाल से आवेदन करेगा तो उनका जो है एमपी मध्य प्रदेश होना चाहिए, देख रहे हैं ना। तो सबका यहाँ पे दिया हुआ है, आप यहाँ पे देखेंगे और उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे कि उस राज्य का है कि नहीं है स्पेसिफिकेशन। ठीक है, अगर मान लीजिए कोई उत्तर प्रदेश से है तो उत्तर प्रदेश में लखनऊ में भी इनका ऑफिस है, वाराणसी में भी ऑफिस है। जब आप फॉर्म भरेंगे ना तो आपको पूछेगा वाराणसी या लखनऊ, आप पोस्ट प्रेफरेंस देंगे। तो कहीं कहीं पे दो दो ऑफिसेज हैं इनके किसी किसी राज्य में, तो आप अपने अकॉर्डिंग वहाँ पे देख लेंगे किसका आप जो है पहला प्रेफरेंस किसका दूसरा प्रेफरेंस देना चाहते हैं। अब यहाँ पे ये रह गया आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन। अब यहाँ पे only for SA and MT, अगर कोई सिक्योरिटी असिस्टेंट या मोटर के लिए आवेदन देना चाहता है तो उनके लिए यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, जो कि यहाँ पे knowledge of motor mechanic, motor mechanism का आपको नॉलेज होना चाहिए, जैसे कि आपका suitable to remove minor defect in the vehicle, अगर गाड़ी में कोई खराबी होती है तो उसको आपको ठीक करना आना चाहिए। एल एम भी बोला गया है लाइट मोटर व्हीकल, यानी एल एम बी है। देखिए दो तरह का आ, आपके पास डी एल होता है, एक एल एम बी होता है, एक एच एम बी होता है। तो इसमें एल एम बी बोला गया है लाइट मोटर, मतलब जो लर्निंग लाइसेंस के बाद का जो डी एल बनता है ना वही आपका लगेगा, कोई एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है। और एक्सपीरियंस ऑफ ड्राइविंग, आपको जो है ड्राइविंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए कम से कम एक साल का, ठीक है ना। और वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, तो ही आप जो है यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। किसके लिए? तो SA and MT के लिए, सिक्योरिटी असिस्टेंट और मोटर टेक्नीशियन के लिए। तो यहाँ पे देख लीजिए कि बाकी के जो पोस्ट है MTS जिसमें मल्टीटास्किंग स्टाफ है उसमें सिर्फ मैट्रिक पास, और बाकी के जो पोस्ट है उसमें आपको ड्राइविंग लाइसेंस बोला गया है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात करते हैं डिजरेबल क्वालिफिकेशन। डिजरेबल क्वालिफिकेशन में कि possess of valid driving licence for motorcycle issued by the competent authority, मतलब डिजरेबल में बोला गया कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जो कि यहाँ पे रहना चाहिए। Age Limit बोला गया है सिक्योरिटी असिस्टेंट एंड MT के लिए, तो वो है सत्ताईस ईयर्स मैक्सिमम, नॉट एग्जिस्ट सत्ताईस ईयर्स, सत्ताईस ईयर्स से एज आपका ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और MTS के लिए बो-, बोला गया है कि अठारह से पच्चीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे अपर एज में भी छूट है, जैसे कि अगर कोई मान लीजिए एस सी एस टी से है तो उनका यहाँ पे एस सी एम टी के लिए आवेदन देता है तो उनका सत्ताईस और पाँच और ऐड कर दीजिए एस सी एस टी को, तो आपको समझ में आ गया है कि बत्तीस वर्ष रखा, रखा गया है एस ए और एम टी के लिए मैक्सिमम उम्र। वही अगर कोई ओ बी सी से आता है तो तीन साल का छूट मिलेगा, तो उनको यहाँ पे सत्ताईस तीन तीस हो जाएगा, देख रहे हैं ना। उसी तरह से आप इसमें भी ऐड करके देख सकते हैं, उनका अगर कोई MTS आवेदन करता है तो जनरल ओबीसी से है तो अठारह से अट्ठाईस हो जाएगा, और एस सी एस टी से तो अठारह से तीस हो जाएगा उनका अपर एज में छूट। तो ये छूट भी उनको मिलता है, जब आप फॉर्म भरेंगे तो ऑटोमेटिक वो छूट में मिल जाता है। बाकी और भी कई सारे कैंडिडेट्स को यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, ये सिविलियन को भी यहाँ पे जो है अलग अलग छूट यहाँ पे दिया गया है, तो आप एक बार ज़रूर यहाँ पे चेक करेंगे। सिटी ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें कि जब आपका एग्जाम होगा तो आपका जो है एग्जाम कहाँ पे होगा, तो यहाँ पे देखिए बोला गया कि आपके अपने ही जो है सिटीज़ में आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिलेंगे। तो वो जो है इन्होंने दिया हुआ एक लिस्ट रहता है, उसी लिस्ट में आपको जो है चुनाव करना होता है और उसी लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको जो यहाँ पे एग्जाम सेंटर की चॉइस करनी होती है। आप जहाँ चाहे वहाँ एग्जाम सेंटर ले सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आपका जो है Selection Process क्या होता है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या होता है।
तो देखिए यहाँ पे MTS में सिंगल एग्जाम देना आपको, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अगर फॉर्म भरेंगे तो बस ये वाला एग्जाम दे दीजिए। ये जो आपका आ, पेपर वन है इसमें आपका general awareness, quantitative aptitude, numerical aptitude और इंग्लिश लैंग्वेज ये सब आपके रहते हैं, जो कि आप यहाँ क्वेश्चन दिया गया है ईच पार्ट से कितने कितने क्वेश्चन आएंगे, सौ मार्क्स के रहते हैं ये सौ क्वेश्चन, और एक घंटा आपको समय मिलता है। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी होता है वन बाई फोर्थ का। तो ये पेपर वन सबको देना है, टायर वन एग्जाम सबको देना है, SA, MT और MTS तीनों पोस्ट पे देना है। लेकिन आगे चल के क्या होता है कि सिक्योरिटी असिस्टेंट और MT के लिए जो है ना अलग से ड्राइविंग टेस्ट होता है, जो कि पचास का पचास होता है यहाँ पे देखिए, तो ये आपको देना होगा। इसके बाद से अगेन जो है यहाँ पे MTS को बोला गया डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी यहाँ पे देना होगा अलग से। तो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में आपका जो है basic of English language, vocabulary, correction, grammar, sentence structure, synonyms, ये सब आपके रहते हैं, जो कि पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के रहते हैं, एक घंटा समय आपको मिलता है। तो ये आपको कंपलसरी है। आपको देखिए यहाँ पे Selection Process बताया गया है, ठीक है ना। तो आप लोग समझे होंगे Selection Process का स्कीम क्या है। MTS को ये वाला एग्जाम नहीं देना है, MTS को जो है ये वाला एग्जाम देना है, ठीक है। और बाकी ये वाला जो एग्जाम है तीनों पोस्ट के लिए देना है। इतना आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे बात करते हैं एग्जामिनेशन फ़ी आपको कितना लगता है फॉर्म भरने के लिए, तो बहुत ही थोड़ा सा कॉस्टली है इस आप एग्जामिनेशन फ़ी देखिए, रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्ज और एग्जामिनेशन फ़ी। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ी बोला गया पचास रुपये और रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग फ़ी बोला गया साढ़े चार सौ। तो ऑल कैंडिडेट्स को जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्ज आपका लग जाता है साढ़े चार सौ रुपये प्लस एग्जामिनेशन फ़ी, यानी पाँच सौ रुपये Application Fee. और बाकी जो कैंडिडेट्स होते हैं जनरल, EWS, OBC, इनको भी यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ी भी ऐड रहता है, तो पाँच सौ रुपये के आसपास फ़ी लग जाता है। अगर कोई SC ST से है या और विकलांग है उनको भी यहाँ पे साढ़े चार सौ रुपये यानी पचास रुपये माफ़ हो जाता है, जो एग्जामिनेशन फ़ी वही माफ़ होता है, यानी साढ़े चार सौ रुपये Application Fee आपको देना होता है। अब हम बात करते हैं कि आपको कब से फॉर्म भरे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो रहा है चौदह दस से तेरह ग्यारह तक। तो चौदह दस को मैं एक अलग से वीडियो ला दूंगा कैसे आपको फॉर्म को भरना है, step by step form fill करके बता दूंगा। और तेरह ग्यारह तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बहुत ही शानदार वैकेंसी है। Selection Process भी आप यहाँ पे मैंने बता दिया, Age Limit बता दिया, Application Fee भी बता दिया और इंपॉर्टेंट डेट भी मैंने आपको बता दिया। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।